जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 9 दिसंबर और 10 दिसंबर के कुम्भ राशिफल के बारे में। कुम्भ राशि के लोगों के लिए दिसंबर माह के ये दो दिन कैसे रहने वाले हैं, जानेंगे इन दो दिनों के बारे में सभी कुछ विस्तार से। आपकी शिक्षा कैसी रहेगी, आपका व्यापार कैसा रहेगा, आपकी नौकरी कैसी रहेगी, आपके करियर के बारे में, आपके पारिवारिक जीवन, प्रेम संबंध, विवाह संबंध, सभी के बारे में और स्वास्थ्य के बारे में, सभी के बारे में हम विस्तार से बात करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास ही बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए जान लेते हैं कि इन दो दिनों में कौन सी तिथि है, नक्षत्र क्या बन रहे हैं, योग क्या है और चंद्रमा की स्थिति कैसी रहेगी। तो 9 दिसंबर की बात करते हैं। 9 दिसंबर शुक्ल पक्ष की द्वादशी तिथि है जो सुबह तक रहेगी और भरणी नक्षत्र है। परिघ और शिव नाम का योग बन रहा है। ये सोमवार का दिन है और चंद्रमा इस दिन मेष राशि में है। सूर्य वृश्चिक राशि में रहेंगे जो कि ज्येष्ठ नक्षत्र में चल रहे हैं। 10 दिसंबर की बात करते हैं। 10 दिसंबर शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि है। कृतिका नक्षत्र रहेगा जो कि सुबह तक है, उसके बाद रोहिणी नक्षत्र लग जाएगा। इस दिन सिद्ध नाम का योग बन रहा है। ये मंगलवार का दिन है और सुबह तक चंद्रमा मेष राशि में है, उसके बाद वृषभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे। सूर्य वृश्चिक राशि में ही है। तो ये थी ग्रह नक्षत्रों की स्थिति और इन्हीं के आधार पर हम जानेंगे कि ये दो दिन किस तरह से आपके लिए विशेष हो सकते हैं, किन कार्यों में आपको सावधानी रखनी है और किन कार्यों में आपको लाभ की प्राप्ति हो सकती है। तो चलिए शुरू करते हैं। इन दिनों में चंद्रमा की स्थिति की बात करें तो चंद्रमा की स्थिति आपके तीसरे भाव में है और तीसरा भाव पराक्रम का भाव है, छोटे भाई बहनों का भाव है। और 10 दिसंबर को चंद्रमा आपके चौथे भाव में आ जाएंगे, जहां चंद्रमा अच्छे ही रिजल्ट्स देते हैं। तो इन चंद्रमा की अच्छी स्थिति के आधार पर ये दो दिन आपके लिए किस तरह से विशेष रहने वाले हैं। तो ये जो दो दिन होंगे, इन दो दिनों में कुम्भ राशि वाले जातकों के लिए बेहद अच्छा समय रहेगा। इस समय आपको अपना रुका हुआ पैसा वापस मिल सकता है। अगर आपने किसी को उधार पैसा दिया हुआ था तो वो आपको वापस मिलता है। लेकिन इस सप्ताह आपको ये ध्यान रखना होगा कि दूसरे से कोई अपेक्षा नहीं रखनी है, यानी ये अपेक्षा नहीं रखनी है कि कोई हमारे लिए क्या करे। आप इस दो दिनों में अपने कार्यस्थल पर अपने व्यवहार कुशलता से अपने अधिकारियों से संबंधों को बेहद मजबूत बनाने वाले हैं, जिससे आप आगे भी निखरेंगे और आपकी जो काम है उसमें भी आपको निखार महसूस होगा।
आपको अचानक से धन प्राप्ति के, धन लाभ के योग भी बन रहे हैं जो आपके जीवन में खुशियां लेकर आएंगे। ये दो दिन आपके लिए अच्छे साबित होंगे और इन दो दिनों में सबकी जो नज़रें होंगी वो आपके ऊपर होंगी, आपके आकर्षक व्यक्तित्व पर होंगी, क्योंकि इस समय आपका आकर्षक जो होगा वो बेहद अच्छा होगा, क्योंकि चंद्रमा की स्थिति अच्छी है और चंद्रमा जो मन के कारक हैं वो आपके मन को बेहद स्वच्छ रखेंगे। आप अपनी योग्यताओं को पहचानेंगे और अपनी योग्यताओं को पहचान कर सफलताओं को अर्जित भी करेंगे, यानी जो भी आप सफलता है आपकी उनको आज पहचान मिल सकती है। आज आप अपने प्रियजनों के साथ वक्त भी गुजारेंगे और इस अवसर का पूरा लाभ भी उठाएंगे, जिससे आपके मन को बेहद खुशी होगी। साथ ही थोड़ी सी सावधानी भी रखनी है। जिस व्यक्ति से आपकी नहीं बनती है, नोक झोंक रहती है, बात बात पर बिगड़ जाती है, तो उससे आपको संभल कर ज़रूर रहना होगा, क्योंकि वो आपका एक तरह से कहें तो जीना हराम कर सकता है। तो उससे आपको थोड़ा सा संभल कर रहना होगा। कोशिश करें कि आप उसके आगे ना पड़ें या उससे किसी भी प्रकार की वार्तालाप आप ना रखें तो आपके लिए अच्छा होगा, क्योंकि वो व्यर्थ में ही आपसे उलझना चाह सकता है। वो शायद आपके उच्च अधिकारियों की नज़र में भी आपकी छवि बिगाड़ने की कोशिश कर सकता है, तो इसलिए उससे आपको सावधान रहना है। अपने कामों को पूरा करें और किसी को कुछ भी कहने का मौका ना दें। अगर आप अपने सभी कार्यों को समय पर कर लेते हैं, अपने टारगेट को आप पूरा कर लेते हैं, तो कोई आपको कुछ ना कह पाएगा और ना ही आपको किसी के सामने नीचा देखने को मिलेगा। तो इस बात पर ध्यान रखें। हालांकि ये दो दिन आपके लिए खर्चे वाले दिन भी साबित हो सकते हैं, लेकिन ये जो खर्चे होंगे ये मौज मस्ती के लिए हो सकते हैं, दोस्तों के साथ सैर सपाटे में हो सकते हैं या परिवार के साथ किसी छोटी मोटी यात्रा पर हो सकते हैं, लेकिन ये खर्चों के दिन बन रहे हैं। साथ ही बच्चों की शिक्षा के लिए भी इस समय आप कुछ खर्चा कर सकते हैं और ये निवेश करने का टाइम भी है। इन दिनों में किया गया छोटा सा निवेश भी आगे चलकर कोई बड़ी बचत बनकर सामने आ सकता है, तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। अगर आप निवेश करते हैं तो ये निवेश आपके लिए बड़ा ही अच्छा साबित हो सकता है। आपके जो पिछले कुछ कार्य रुके हुए थे उन कार्यों को देखेंगे आपकी उन कार्यों में गति आई है और आप उन कार्यों को पूरा कर पाएंगे। जो आपके शत्रु हैं अगर वो आपके खिलाफ कुछ षड्यंत्र रचते हैं तो उनको आप विफल कर सकते हैं। आपकी जो आय है वो नियमित बनी रहेगी, यानी आपको कोई घाटा नज़र नहीं आ रहा है, आपकी आय नियमित बनी रहेगी। और इस समय आपने जो कड़ी मेहनत की है उससे भाग्य का साथ भी आपको मिलेगा और आप अपने कर्म क्षेत्र में सफलता हासिल कर पाएंगे, प्रसिद्धि हासिल कर पाएंगे, यानी अपनी मेहनत का फल आपको मिलेगा। सफलता और प्रसिद्धि दोनों ही वो आपकी मेहनत दिलाने वाली है। प्रेम प्रसंग के जुड़े मामले भी प्रारंभ हो सकते हैं और नौकरी पेशा जो लोग हैं अगर वो स्थानांतरण चाहते हैं तो उनका इस समय स्थानांतरण भी होता हो सकता है।
प्रमोशन के भी योग बन रहे हैं। आगे आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि जो ये जो दिनों में आप कार्य कर रहे हैं, जो अपने कार्य पर ध्यान दे रहे हैं, इन्हीं के आधार पर आगे आने वाले समय में आपको प्रमोशन भी मिल सकता है। अब बात करते हैं लव लाइफ के बारे में, पारिवारिक जीवन के बारे में और विवाह संबंध के बारे में। तो ये ऐसा समय होगा जब आप बाहर निकलें, किसी से मुलाकात होगी, सामाजिक मेल मिलाप होगा और आपके लिए ये मिलना सफल भी रहेगा। घर से दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। हो सकता है कि आप अपने घर के नज़दीक ही किसी से मिल सकते हैं। लव लाइफ के लिए ये जो समय होगा ये बहुत रोमांटिक कहा जा सकता है और इस मामले में की गई कोई नई शुरुआत आपके जीवन में रोमांच ला सकती है, तरोताजगी महसूस करा सकती है। इस समय आप अपने जो इंट्यूशन है उसको, उसके द्वारा दूसरों को भांपने में सक्षम रहेंगे और उन्हें अपने अनुकूल भी कर पाएंगे। किसी भी प्रकार के मैसेज को पढ़कर ही भेजें, वरना मिसअंडरस्टैंडिंग भी हो सकती है। इस बात का आपको ध्यान रखना है। कई बार ऐसा होता है कि कोई मैसेज ऊपर से बस एक लाइन पढ़ी और उसको आपने फॉरवर्ड कर दिया। तो इस समय आपको अपने साथी को कोई भी मैसेज भेजते समय ये ध्यान रखना है कि आप उसे अच्छे से पढ़ लें, तब आप उसे भेजें, वरना बेवजह किसी प्रकार के कष्ट में आप फंस सकते हैं और फिर आप सोचेंगे कि ये ऐसा क्यों नहीं किया था। तो इस बात का ध्यान रखना है। वैवाहिक जीवन अच्छा रहेगा, जीवन साथी के साथ अच्छा समय आप बिता पाएंगे, बच्चों के साथ अच्छा समय बिता पाएंगे। ये समय ऐसा होगा जब आप अपने बच्चों के साथ मिलकर, उनके साथ खेलकर खुशी का अनुभव करेंगे। तो ऐसे वक्त को बच्चों के साथ ज़रूर गुजारें। शाम का वक्त हो सके तो बच्चों के साथ गुजारें अगर आपके बच्चे हैं, वरना परिवार के साथ आप मेल मिलाप करें। शाम को आप ज़रूर अपने माता पिता के साथ, सभी के साथ आप बैठें, बातें करें। ये जो पल होते हैं ये बेहद खुशी लेकर आते हैं जीवन में और हमेशा यादगार बने रहते हैं। और जीवन में ये जो चीज़ें होती हैं ये बहुत काम भी आती हैं। तो इन चीज़ों को अपनी आप दिनचर्या में शामिल करें। आप देखेंगे कि आप खुद को खुशी का अनुभव भी करा सकते हैं और बहुत ही अच्छा भी आप फील करेंगे। अब बात करते हैं स्टूडेंट्स के बारे में कि स्टूडेंट्स के लिए ये जो समय होगा ये कैसा रहेगा। तो चंद्रमा की स्थिति जो है वो आपके लिए बेहद शुभ बनी हुई है। तो इस समय बच्चे भी मानसिक रूप से खुद को स्वस्थ महसूस करेंगे और जब मानसिक रूप से स्वस्थ रहते हैं तो आप शिक्षा पर भी ध्यान दे पाते हैं, क्योंकि ये पराक्रम का क्षेत्र है। तो तीसरा भाव, तो यहाँ आपका पराक्रम भी बढ़ेगा, यानी आपके जो याद करने की जो गति है, समझने की जो गति है, वो आपकी तेज होती हुई दिखाई देगी। और आप जिस भी जिस भी सब्जेक्ट को आप पढ़ रहे हैं उसमें आप देखेंगे कि पहले से कम समय में आप किसी भी चीज़ को समझ पा रहे हैं। तो ये अगर ऐसा समय आता है तो आप अधिक से अधिक इस पर मेहनत करें ताकि आपका जो समय है वो वेस्ट ना हो और आप समय पर अपने सभी कार्यों को, अपने सभी विषयों पर ध्यान दे पाएँ, सभी आप सब्जेक्ट पर आप पकड़ बना पाएँ। तो पढ़ाई पर आप ज़रूर फोकस रखें।
ये दो दिन शिक्षा के लिए भी बहुत ही अच्छे रहने वाले हैं। अब बात करते हैं स्वास्थ्य के बारे में। तो अगर आपको बीपी जैसी समस्या है या फिर आपको डायबिटीज़ है तो ध्यान रखें कि आप कितनी मात्रा में शुगर ले रहे हैं, इस पर आपको कंट्रोल करना होगा, क्योंकि इस समय जो बीमारी है, जो ब्लड शुगर बीपी की परेशानी है या फिर शुगर की परेशानी है, वो बढ़ सकती है। तो ऐसे में आपको अपना ध्यान रखना होगा, डॉक्टर के पास जाएं, सेहत से संबंधित परेशानी अगर है तो तुरंत उसका इलाज कराएं, इससे पहले कि किसी भी प्रकार की समस्या आपकी बढ़ जाए। तो अपने स्वास्थ्य का आपको इन दो दिनों में ख़ास तौर से ध्यान रखना होगा। साथ ही आप एक कार्य कर सकते हैं, आप इन दिनों में ज़रूरतमंदों को गर्म कपड़े दान करें। यह आपके लिए बहुत अच्छा उपाय होगा और इस उपाय को करने से आपके जीवन में भी तरक्की आएगी और आपका जो पारिवारिक जीवन होगा वो भी अच्छा रहेगा। क्योंकि सर्दी के मौसम में ज़रूरतमंदों को, जो सड़क पर होते हैं, जिन्हें ज़रूरत है, उनको गर्म कपड़े दान करना बहुत ही शुभ माना जाता है। तो आप इस कार्य को ज़रूर करें। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को अधिक से अधिक।